हमस्कार दोस्तों आवसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दो रंग का एक बहुत ही खुपसुरत डिजाइन लाए हूँ जिसे आप बच्चों के स्वेटर में बनाए जाहे लेडी स्वेटर में बनाए दोनों में ही ये बहुत ही अच्छा लएगा इसे बनाने के दस के मल्टिपल फंदे चाहिए और साथ फंदा एक्स्ट्रा अगर आप मेरे चैनल पे पहली बारा है तो क्रिपया चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे यहाँ पर आपको प्रदिन एक निया डिजाइन देखने को मिलेगा और यदि आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो और साथ फंदा एक्स्ट्रा लेना है तो मैंने सत्रा फंदा डिजाइन बताने के लिए इसमें डाला है और पहली लाइन में सबी फंदे सीधा बुल लिया है तो डिजाइन की पहली लाइन में सबी फंदे सीधे बुल लेने है तो डिजाइन का दूसरा लाइन और रॉंग और लास्ट फंदा इसे उल्टा बुन ले ये एज स्टीचा इसे उल्टा बुन ले थर्ड रो और फ्रंट साइड तीसरी लाइन में अब यहां पे हम अपने दूसे रंके उनको अटैश करेंगे और पहला फंदा सीधा बुन लेंगे नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे फिर सीधा फिर सीधा फिर सीधा फिर सीधा फिर स्लिप करेंगे उसके बाद पांच फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे फिर अगला फंदा सीधा फिर स्लिप करेंगे फिर सीधा फिर सिल्प करेंगे और फिर सीधा और स्वोर्थ रो में बुने हुए फंदे उल्टा बुन लिये जाणे और आ इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर रगे फिफ्त रो और फ्रंट साइड अब अपने प्राइमरी कलर से सभी फंदा सीधा बुलेंगे और फिफ्त रो में पहला फंदा उल्टा बुलेंगे या स्लिप कर लेंगे शेज सभी फंदे सीधा बुलेंगे और लास्ट फंदा एजस्टी छे इसे हम उल्टा बुलेंगे सेवन्थ रो और फ्रंट साइड अब अपने सेकेंडरी कलर से हम छे फंदा सीधा बुलेंगे एक दो तीन चार पांच और छे देखें देखें उसके बाद नेक्स्ट फंदा हम स्लिप करेंगे अगला फंदा सीधा next slip करेंगे अगला फंदा सीधा फिर next slip करेंगे ये हमारे 5 फंदे हो गए और ये 5 और एक यानि 5 प्लस 1 ये 6 फंदे और ये 5 फंदे अब लास्ट में 6 फंदे बचे रहेंगे जिने हम सीधा बुन देंगे और रांग साइड से सब भी फंदे उल्टा बुनेंगे और slip किया हुआ फंदा slip कर लेंगे slip किया हुआ फंदा slip कर लेंगे बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे नाइन्थ रो में हम अपने प्रैमरी कलर से सभी फंदा सीधा बुन लेंगे रोंग सैट से पहला फंदा और छेम सभी फंदे सीधा रहेंगे जब हम अपने प्रैमरी कलर से बुनाई कर रहें तो उल्टी तरफ से पहला फंदा उल्टा रहेगा शेख सभी फंदे सीधे रहेंगे और last फंदा उल्टा रहेगा एक रंके उन से टो लाइन बुनने के बाद अगला दो लाइन दूसे रंके उन से बुना जा रहा है last फंदा उल्टा 11th row और front side अब अपने secondary color के उन से पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे यह edge stitch है और इन 5 फंदों पे design बनेगा यानि अगला फंदा slip करेंगे next सीधा फिर slip करेंगे फिर सीधा और फिर slip करेंगे यह edge stitch है और देखिए यह 5 फंदे जिन पे design बनेगा और बीच में ये पाश फंदे पर डिजाइन बना है तो ये पाश फंदे जो है वो सीधे बुन लिये जाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाश और यहां पर देखिए ये छे फंदे हैं तो पाश फंदे पर डिजाइन बनेगा और last phone da As tichy इसे सीधा बुनेंगे तो next phone da हम slip करेंगे अगला सीधा फिर slip करेंगे फिर सीधा फिर slip करेंगे देखिए यह पाँच phone day हो गया और last phone da As tichy इसे हम सीधा बुनेंगे wrong side से जब हम secondary color से बुनाई कर रहे हैं तो बुने हुए फंदे उल्टे बुनेंगे और slip किया हुआ फंदा slip कर लेंगे बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे और फिर फ्रंट साइट से देखिए यह सभी फंदे प्रामरी कलर के उनसे सीधे बुनेंगे रॉंग साइट से चुकि यह हमारा प्रामरी कलर है तो पहला फंदा उल्टा या slip करेंगे शेस फंदे सीधे रहेंगे और लास्ट फंदा उल्टा और अब यह लास्ट फंदा है एज स्टीच है इसे हम उल्टा बुन लेंगे सेकेंडरी कलर से बुनते समय देखिए यहाँ पे डिजाइन बना हुआ है पहला फंदा एज़स्टीच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे और यह देखिए, पाश फंदे जिन पे डिजाइन बना हुआ है, इन्हें हम सीधा बुन लेंगे यानि कि, एक 5 फंदा design के और एक फंदा ऐस्ट इस यहाँ पे कुल 6 फंदे हो जाएंगे और यह 5 फंदे plane थे, तो यहाँ पे अब design बनेगा, यानि पहला फंदा slip करेंगे, next पे design, सीधा, फिर slip करेंगे, फिर सीधा, फिर slip करेंगे, देखिए, 3 स्लिप किया हुए फंदे और दू बुने हुए फंदे पांच फंदे इन पर दिजाइन बना हुआ है अब यहां पे छे फंदे हैं जिने हम सीधा बुन लेंगे रॉंग साइट से बुने हुए फंदे उल्टे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे और फिर अपने प्राइमडी कलर से सभी फंदे सीधे बना लेंगे और रॉंग साइट से पहला और लास्ट फंदा उल्टा और श्रेस सभी फंदे सीधे तो फ्रेंट्स डिजाइन आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा सामने से यह ऐसा दिखा दे रहा है और पीछे से ऐसा डिजाइन बहुत ही आसान है लेकिन बनने के बाद बहुत ही खुबसूरत दिखाई देगा देखिए डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाएए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेयर कीजिए बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नौटिफिकेशन आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद झाले वीडियो दोस्तों में शे कीजिएब कीजिए